भारत की देसी वैक्सीन पर बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आ रही है। भारत में covid 19 की देसी वैक्सीन covaxin के ह्यूमन ट्रायल के दूसरे चरण की तैयारियां शुरू हो चुकी है। इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज और एस यू एम अस्पताल में ट्रायल के principal investigator doctor E Venkat Rao ने सोमवार को इस बारे में जानकारी दी है। डॉक्टर ई वेंकट राव ने बताया कि ट्रायल का पहला चरण अभी जारी है, लेकिन हम जल्द ही दूसरे चरण शुरू करने की योजना बना रहे हैं। मालूम हो कि हैदराबाद की कंपनी भारत biotech ने आई सी एम आर के सहयोग से यह वैक्सीन तैयार की है। इस वैक्सीन से देश को बड़ी उम्मीदें हैं। मालूम हो कि I am S और एस यू एम अस्पताल देश के उन बारह स्वास्थ्य संस्थानों में शामिल है जिन्होंने आई सी एम आर के covaxin के ह्यूमन ट्रायल के लिए चयनित किया गया है। डॉक्टर राव ने कहा है कि वैक्सीन के ट्रायल के लिए वॉलंटियर से ब्लड सैंपल ले लिए गए हैं ताकि यह पता लगाया जा सके कि एंटीबॉडी के संदर्भ में वैक्सीन कितनी असरदार है। उन्होंने बताया कि पहले चरण के ह्यूमन ट्रायल के परिणाम उत्साहजनक रहे हैं और वैक्सीन का किसी तरह का साइड इफेक्ट नहीं देखा गया। डॉक्टर राव ने बताया कि ट्रायल के दौरान तीन से सात दिन पहले चले स्क्रीनिंग प्रोसेस में चुन गए हर एक वॉलंटियर को वैक्सीन की दो खुराक दी गई थी। पहली खुराक डे जीरो यानी शुरू में दी गई और ब्लड सैंपल ले लिया गया और फिर चौदह दिन के बाद वॉलंटियर्स को दूसरी खुराक दी गई थी। इसके बाद ही ब्लड सैंपल लिया गया। उन्होंने बताया कि वैक्सीन के ह्यूमन ट्रायल के दौरान कुछ दिनों के अंतराल पर अलग अलग ब्लड सैंपल लिए जाते हैं ताकि वायरस से सुरक्षा की अवधि का अंदाजा लगाया जा सके, यानी कि वैक्सीन की डोज देने के कितने दिन के अंदर व्यक्ति बीमारी के प्रति सुरक्षित हो जाता है। आई सी एम आर और भारत biotech की covaxin एक इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है। इसे coronavirus के उन पार्टिकल से तैयार किया गया है जिन्हें निष्क्रिय कर दिया गया था या मार दिया गया था ताकि वे संक्रमित नहीं कर पाए। इस वैक्सीन की डोज से शरीर में वायरस के खिलाफ एंटीबॉडीज बनती है और हमारा शरीर कोरोना और वायरस से मुकाबला करने के काबिल हो जाता है। आपको ये खबर कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही ऐसी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।